इस अब आपका दोस्तों आपका दोस्त पूल्दीब बुलरिया आपके अपने चानल प्रणव रेल स्टेट से हैं तो आज हम फिर अवेलेबल है एक नई वीडियो के साथ एक नए प्रजेक्ट पे जो की हॉलेवर्ड के नाम से प्रजेक्ट है और दोस्तों यह जो प्रजेक्ट है यह कुराली चंडेगड हाइवे के ऊपर है बहुत ही बड़िया कनेक्टिविटी है यहां से आगर मैं बात करूं चंडेगड की तो यहां से 10-15 मिनिट की ड्राइब पे चंडेगड है और यह जो फेमस उनिवर्स्टीज है चंडेगड उनिवर्स्टी रायद बहारा दौबा ग्रूप अफॉलेज़ यहां से 5-10 मिनिट की ड्राइब पे हैं दोस्तों यह जो प्रजेक्ट है यहां पे हमारे पास जो अवेलेबल है यहां पे हमारे पास इस प्रजेक्ट में अगर कुछ अवेलेबल हैं तो वह दिखाया जाए तो आज हम उनी अपने दोस्तों की डिमांस को कुरा करते हुए आज हम इस प्रोजेक्ट के उपर हैं जो की हॉलिवोड के नाम से हैं तो दोस्तों यह जो प्रोजेक्ट है और यह जो फ्लैट्स है यह अगर मैं बजट की बात करूं तो बहुत ही बजचड यह फ्लैट्स है मात्र अठारा नपए अठारा लाग नपए हजार में यह फ्लैट हमें टूबेस की फ्लैट्स मिल रहा है यह अपर इस प्रोजेक्ट के लिए तो जादा देर ना करते हुए आए प्रोजेक्ट को हम विजट करते हैं तो यह हमारा सेंपल फ्लैट का हैं तो यह हमारा सेंपल फ्लैट का हैंड्रांस तो यह ड्राइंग डानिंग एरिया है विद फॉल्स अलिंग और इसी के साथ यह हमारा ओपन केचन ओपन मॉडलर केचन और यह हमारा मास्टर वेड्रूम यह दस बारा दस बारा के साइज में हैं कबर्ट यहां पर रहने वाली हैं और फॉल्स सिलिंग आपको हर रूम में मिलेंगी हैं इसे के साथ जो यह आटैंच वाटर श्रूम ग्लास के साथ इसको सेपरेट किया गया है अधिक बढ़िया तरीके से सेपरेशन किया गया इसका दोस्तों यह हमारा दूस्टा रूम जो कि यह दस ग्यारा के साइस में है कि दस ग्यारा के साइस में है यह रूम कमट्स के साथ में विद फॉसलिंग और यह ड्राइंग टाइनिंग के साथ ही अटैच वाश्रूम है यह वाश्रूम की कनेक्टिविटी दोनों ही तरह से है एक ब्राइंग रूम से भी है और दूसरा मास्टर बैट्रूम से भी है दोस्तों यह ग्राउंड फ्लोर है और ग्राउंड फ्लोर में यहां पर यह पीछे यह लॉन के लिए जगा में जाती है यह बेनेफिट है ग्राउंड फ्लोर वालों के लिए जो ग्राउंड फ्लोर में इंट्रस्टेड हैं तो पीछे एक लाउन के लिए आपके लिए स्पेस बन जाता है तो आप शाम के टाइम अपने फ्रामली के साथ यहां पर टाइस प्रिंट कर सकते हैं एक एक आप जाये केक अप खा नाजा ले सकते हैं तो नोगता है तो दोस्तों यह है सोसाइटी के बाहर का अलग तो काफी वाइड रोड है तकरीबन चालेश इस विट आप काई वाइड रोड है और इंटरलॉकिंग टाइल यहां पर लगी हुई है काफी नीटन क्लीन सोसाइटी है यह गेटेट सोसाइटी है यह गार्ड यहां पर अवैलेबल है 24 x 7 सेक्यूरूटी है और वाटर जो है पानी एमसी का भी अवैलेबल है और बिल्डर की तरफ से भी यहां पर वाटा स्टांग बना हुगा है तो बहुत जीवडिया फैसिस के साहथ यहां पर है तू विध्य फ्लाट्स अब्लबल इन्वेंट्री दोस्तों है हमारे पास अवेलेबल में बात करूं तो कुल इलाकि इस साइटी में आई सो एक्ट अची ऑप आप देखें कितने बड़िया तरीके से मैनेज कर रखा है नीटन की सोसाइटी है काफी वाइड रोड तो दोस्तों यह था हमारा आज का वीडियो जो कि टूबेश के फ्लैट्स के उपर था और मैं यह कहूंगा कफी बजिटेड यह फ्लैट्स है यहां पर टूबेश के फ्लैट्स और बहुत ही बड़िया सुसाइटी है विद सक्यूर्टी सीची टीवी कैमरा अवेलेबल है आपर 24 इंटू 7 यहां पर सक्यूर्टी अवेलेबल है अब यह कुल अन्रोड प्रोजेक्ट ह सब्सक्राइब यहां से अगर किनेक्टिविटी की बात करूं तो 10-15 मिनिट में आप चंडीगण में पहुंच जाते हैं और इस नेरभाई लोकेशन की बात करूं और युनिवर्स्टी की बात करूं तो यहां पर अगर मैं कहूं मैंक्स हॉस्पिटल यहां से 10-10 मिनिट्स का अब लुए जैसे मेंने पहले आपको बताया की इन वस्ट्रीच साराउंडिंधियरे काफी फेमस उनिवस्टी है यहां पर चंडीगण उनिवस्टी है यहां भाइद बहरा इनवस्ति है यहां पर गुरूप ऑफ कालेजिज है यहां पर तो इन्वेस्मेंट और रहने के बोध परपर्स यहां पर सॉल्व होते हैं बहुत ही वजटेट यह तूबेस के फ्लैट है काफी कम रेट पे है आज की इत मैं अगर मैं सराउंडिंग बात करूं चंडिगड के ट्राइसिटी के सराउंडिंग अगर बात करूं तो यह बहुत ही आज की रेट में रीजनेबल रेट पे यह तूबेस के फ्लैट अवेलेबल है तो मैं यहीं रिक्वेस्ट करूंगा आप ज्यादा देर ना करें अगर आप इन्वेस्मेंट का प्लान कर रहे आपको एरिया बताओं तो इस प्लाइड का एरिया है वह आट सो स्केर फिट का एरिया है तो बहुत ही रीजनेबल रेट पे फ्लैट्स अवेलेबल है तो आज का वीडियो दोस्तों मैं यहीं पर खतम करता हूं इजाज़त देजिए फिर मेलेंगे नए वीडियो पे नई लोकेशन पे नई प्रापर्टी पे तब तक के लिए थैंक यू सू मुझ धन्यवाद